Hello everyone, welcome back to let's learn with me. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं UKG class की English worksheet. बच्चों के फाइनल एग्जाम्स होने वाले हैं, तो ये worksheets आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। इससे आप बच्चों के एग्जाम की तैयारी करा सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ में चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें।
Here is our first question, circle the picture that begin with letter K. यहाँ पर हमें कुछ इमेजेस ड्रॉ करके दी गई हैं, तो यहाँ पर हमें देखना है कि किस इमेज के नेम का स्टार्टिंग लेटर के है, उस इमेज को सर्कल कर देना है। फर्स्ट इज यहाँ पर है की, तो की का स्टार्टिंग लेटर के होता है, इसे हम क्या करेंगे, इस तरीके से सर्कल कर देंगे। नेक्स्ट इज सन, इसका स्टार्टिंग लेटर एस होता है तो इसे हम सर्कल नहीं करेंगे। फिर यहाँ पर स्पून, इसे भी सर्कल नहीं करेंगे। किंग, किंग का स्टार्टिंग लेटर होता है के, तो इसे भी हम सर्कल करेंगे। फिर यहाँ पर है काइट, इसका भी स्टार्टिंग लेटर के होता है तो इसको भी हम इस तरीके से सर्कल कर देंगे। Next question is read the passage and fill in the blanks. यहाँ पर हमें एक पैसेज दिया हुआ है, इसे केयरफुली रीड करना है। देन इसी पैसेज से रिलेटेड यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस हैं जिन्हें कि हमें फिल करना है। तो पहले पैसेज को रीड करते हैं। Dan is a man who had a cat. That cat is Sam. The cat and Dan had a nap under the fan. तो अब देखते हैं कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन कौन से हैं। First one is Dan had a, तो हमने यहाँ भी पैसेज में पढ़ा था डैन हैड अ कैट, यहाँ पर फिल करेंगे कैट। नेक्स्ट क्वेश्चन है द कैट इज, तो यहाँ पर था दैट कैट इज सैम, यहाँ पर हम फिल करेंगे सैम, एस ए एम। फिर है the cat and Dan had a, तो यहाँ पर हो जाएगा nap, N A P nap. Question is write the words in the correct vowel box. यहाँ पर हमें कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, ये थ्री लेटर वर्ड्स हैं और नीचे यहाँ पर वॉवल बॉक्स बने हुए हैं ए ई आई ओ यू। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, करेक्ट वॉवल बॉक्स में इन वर्ड्स को फिल करना है। जैसे कि जिस वर्ड में वॉवल ए यूज़ हुआ है उसे हम लिखेंगे ए वाले बॉक्स में, जिसमें ई है उसे हम लिखेंगे ई वाले बॉक्स में। इस तरीके से इन्हें फिल करेंगे। तो फर्स्ट यहाँ पर हम देखेंगे कि कौन से वर्ड में वॉवल ए है। तो यहाँ पर देखिए फैट है, फैट में है वॉवल ए, तो यहाँ पर हम लिख देंगे F A T fat. Next यहाँ पर है बैग, तो इसे लिख देंगे यहाँ पर बी ए जी बैग। फिर वॉवल ए वाले वर्ड हम ढूंढते हैं, तो यहाँ पर है हेन, एच ई एन हेन, और यहाँ पर है मेन, एम ई एन मेन। फिर वॉवल आई है पिन में, यहाँ पर लिख देंगे पी आई एन पिन, और लिप में है वॉवल आई, तो यहाँ पर लिख देंगे एल आई पी लिप। इसी तरीके से वॉवल ओ वाला वर्ड यहाँ पर है हॉट, तो यहाँ पर लिख देंगे एच ओ टी हॉट, और यहाँ पर है टॉप, तो यहाँ लिख देंगे T O P top. Next vowel U वाला वर्ड देखेंगे तो यहाँ पर है बन, लिख देंगे बी यू एन बन, और फिर यहाँ पर है सन, तो यहाँ हम लिख देंगे एस यू एन सन। इस तरीके से। Next question is identify the picture and circle the vowel that comes in its name. यहाँ पर हमें कुछ इमेजेस दी गई हैं, तो क्या करना है कि इन इमेजेस को आइडेंटिफाई करना है और देखना है कि इनके नेम में कौन-कौन से वॉवल आते हैं। इन वॉवल को सर्कल कर देना है। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पर है एप्पल, तो एप्पल की स्पेलिंग क्या होती है, ए पी पी एल ई। तो एप्पल में सबसे पहला वॉवल होता है ए, इसे हम सर्कल करेंगे। फिर पी पी ये कॉन्सोनेंट है, एल भी कॉन्सोनेंट है। नेक्स्ट वॉवल जो इसकी स्पेलिंग में आता है वो होता है ई, तो यहाँ पर हम ई को सर्कल करेंगे। फिर यहाँ पर है अम्ब्रेला, अम्ब्रेला की स्पेलिंग होती है U M B R E double L A, तो सबसे पहला वॉवल इसमें आ जाता है यू, नेक्स्ट इसमें आ जाता है वॉवल ई, इसे हम सर्कल करेंगे, और फिर एंड में इसमें आता है वॉवल ए, इसे भी हम सर्कल कर देंगे। फिर यहाँ पर आइसक्रीम, आइसक्रीम में आता है vowel I E vowel A, तो इसे भी हम सर्कल कर देंगे। नेक्स्ट इमेज यहाँ पर है एग, एग में आता है वॉवल ई, तो इसे हम सर्कल कर देंगे, और इसकी स्पेलिंग में कोई भी वॉवल नहीं होता, ई डबल जी एग ये स्पेलिंग होती है। फिर यहाँ पर है ऑरेंज, तो ऑरेंज की स्पेलिंग में आता है वॉवल ओ, इसे सर्कल करेंगे, और इसकी स्पेलिंग में आता है वॉवल ए और वॉवल ई, इन्हें हम सर्कल कर देंगे। फिर यहाँ पर है इग्लू, तो इग्लू की स्पेलिंग में आता है वॉवल आई और वॉवल ओ, तो इस तरीके से यहाँ पर हम वॉवल्स को सर्कल कर देंगे। Next question is write one rhyming word. यहाँ पर हमें कुछ वर्ड दिए गए हैं, इनका राइमिंग वर्ड लिखना है। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पर है मैट, मैट का राइमिंग वर्ड हो जाएगा cat, C A T cat. Next is fox, fox का हो जाएगा बी ओ एक्स बॉक्स। फिर यहाँ पर है पिन, पिन का हो जाएगा T I N tin. But है, बट का हो जाएगा cut, C U T cut. फिर यहाँ पर है मेन, मेन का हो जाएगा P E N pen. Cap है, कैप का हो जाएगा nap, N A P nap. इस तरीके से यहाँ पर राइमिंग वर्ड लिखेंगे।
Next question is fill in the blanks with a और एन। यहाँ पर हमें कुछ वर्ड्स दिए हैं, इन वर्ड्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर आर्टिकल ए या फिर एन का यूज़ करना है। फर्स्ट इज ऑरेंज। ऑरेंज का फर्स्ट लेटर ओ वॉवल है और वॉवल के साथ में हम यूज़ करते हैं आर्टिकल एन का, यहाँ पर लिख देंगे एन। फिर है पेंसिल। पेंसिल का फर्स्ट लेटर पी ये कॉन्सोनेंट है और इसके साथ में हम यूज़ करते हैं आर्टिकल ए। फिर यहाँ पर अम्ब्रेला। अम्ब्रेला का फर्स्ट लेटर यू ये क्या है, वॉवल है, इसके साथ में हम यूज़ करेंगे आर्टिकल एन। कैट है यहाँ पर, कैट का फर्स्ट लेटर सी ये कॉन्सोनेंट है, इसके साथ यहाँ पर यूज करेंगे article a. Next question is write the name for given picture. यहाँ पर हमें कुछ इमेजेस ड्रॉ करके दी गई हैं, इन्हें आइडेंटिफाई करना है और इनका नेम लिखना है। फर्स्ट वन इज लिप। तो लिप की स्पेलिंग क्या हो जाएगी, L I P, lip. Next यहाँ पर है पॉट, तो यहाँ पर हम लिखेंगे पी ओ टी, पॉट। फिर यहाँ पर है हट, तो यहाँ पर लिख देंगे H U T, hut. Next is pen, तो ये हो जाएगा पी ई एन, पेन। यहाँ पर है लॉग, तो ये हो जाएगा एल ओ जी, लॉग। फिर यहाँ पर बना हुआ है कप, तो यहाँ हम लिखेंगे C U P, cup. Next question is fill in the blanks using in, on, under. यहाँ पर हमें कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं एंड इसके साथ में यहाँ पर इमेजेस भी ड्रॉ करके दी गई हैं, तो इन सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है इन, ऑन या फिर अंडर फिल करके। तो यहाँ पर इमेजेस देखेंगे और साथ में इन सेंटेंसेस को पढ़ेंगे। First one is the ball is the box. तो यहाँ पर देखिए बॉक्स के अंदर बॉल है, इसलिए यहाँ पर हम यूज करेंगे इन का। The ball is in the box. फिर यहाँ पर है the ball is the table. तो यहाँ पर टेबल के नीचे है बॉल, यहाँ पर हम यूज करेंगे अंडर का, U N D E R, under. The ball is under the table. फिर the book is the table. यहाँ टेबल के ऊपर है बुक, तो यहाँ पर हम यूज करेंगे ऑन का। The book is on the table. इस तरीके से इसे कंप्लीट करेंगे। तो ये थी आज की UKG class की English worksheet. होपफुल कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें channel let's learn with me को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.